हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Student Farmayish यूट्यूब चैनल पर। मैं कशिश गोयल आप लोगों का स्वागत करता हूं फिर से एक बार Student Farmayish यूट्यूब चैनल पर। और आज जो हमारी रहेगी वो क्लास रहेगी सत्रह सेवनटीन रहेगी और ये रीजनिंग की क्लास है आपकी मेंस लेवल यानी कि एसबीआई पीओ और क्लर्क मेंस के लिए आपकी क्लास रहने वाली है, ठीक है। तो पहले हमारे सोलह सेशन हो चुके हैं, ये सत्रहवां सेशन है, थोड़ा सा इसमें टाइम लगा है, गैप हमारा थोड़ा सा बन गया इसमें, बट कोई बात नहीं, अब बिल्कुल रेगुलर आएंगी आपके पास क्लासेस। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो हमारा एसबीआई मेंस का कैंप चल रहा है उसके बारे में फटाफट जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं कि हम आपको 169 में एसबीआई मेंस कैंप का ऑफर दे रहे हैं भाई। अब इसमें होगा क्या ये समझना भाई। पहली चीज तो आपको मेंस के लिए जो कंटेंट चाहिए वो आपको इस कैंप के अंदर मिलेगा, यानी कि क्वांट का, रीजनिंग का और इंग्लिश का, तीनों का आपको कंटेंट मिलेगा मेंस लेवल का भी। देखो मेंस लेवल के क्वेश्चन इजिली मिलते नहीं है, बट आपको यहां मिलेंगे भी। साथ के साथ आपको वीडियो सोल्यूशन देंगे कौन, आशीष सर देंगे डीआईज का और आपका जो जो रिमेनिंग क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का पार्ट है उसका भी। और साथ के साथ एक और बेनिफिट आपको मिलेगा कि आपको एक प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करेंगे। देखो एक हमारा चैनल है Student Farmayish यूट्यूब चैनल के नाम से, तो वो तो फ्री है, वो तो सबके लिए है, बट एक हम आपको प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करेंगे अगर आप हमारा ये कैंप ज्वाइन करते हो, ठीक है। उसमें क्या मिलेंगे आपको, डेली असाइनमेंट मिलेंगी, ताकि आप क्या कर सको, दूसरों के साथ अपने आप को कंपेयर भी कर सको भाई, ठीक है। जो मेंस की तैयारी कर रहे हैं एक्चुअल में, जो चाहते हैं जॉब लगना, समझ आ रही बात ये, ठीक है। तो ये आपके बेनिफिट है। अगर किसी को कोई डाउट है या किसी ने कुछ पूछना है तो टेलीग्राम नीचे हमारा एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिला हुआ है आपको, ठीक है, वो हमारा पब्लिक टेलीग्राम ग्रुप है, उसके अंदर आप पूछ सकते हो। और अगर आपको ज्वाइन करना है तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिख जाएगा नीचे। तो चलिए पजल स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपके सामने ये पजल रख दिया है भाई, ठीक है। वीडियो को पॉज कर लो और इसे करने की कोशिश करो। अब एक चीज को ध्यान रखना है यार, सबसे इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं कि जब भी आप मेंस में जाकर अगर किसी पजल को या सेटिंग को उठाते हो कि हाँ मुझे ये करना है, तो ऐसा मत करना कि उसे आधा पढ़ के छोड़ दो, क्योंकि देखो ऐसा होता है कि मेंस में जब आप जाते हो ना तो जरूरी नहीं है कि आप स्टार्टिंग फर्स्ट लाइन पढ़ो और आपका पजल बनना स्टार्ट हो जाए, ऐसा जरूरी नहीं है। हो सकता है कि लास्ट लाइन पे जाके आपका पजल बनना स्टार्ट हो। तो मोस्ट प्रोबेबली क्या होता है कि अगर मान लो कोई पंद्रह या इसके अराउंड की अगर लाइनें होती है एक पजल के अंदर, तो आप सात आठ लाइनें पढ़ते हो, आपको लगता है नहीं बन रहा तो आप छोड़ देते हो। नहीं, अगर आपने आधा पढ़ लिया तो आधा पढ़ने में और क्या जा रहा है यार, ठीक है। हो सकता है क्या पता लास्ट में जाके बन जाए। तो कभी भी पजल अगर आपने एक उठाई है तो उसे बिना पढ़े तो बिल्कुल नहीं छोड़ना। हाँ, आपको लगता है कि लास्ट तक जाके भी आपको नहीं समझ आ रहा, ठीक है, एक बार उसे रीड करो, अगर आपको लगता है कि बन सकता है तो बनाना, नहीं तो छोड़ देना, बट बीच में पढ़कर नहीं छोड़ना, ये बात पक्की है, ठीक है। बात समझ आ गई? होप सो आपने ये पजल सोल्व करा होगा। अगर जिस जिसने कर लिया तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर देना भाई, ठीक है। बहुत कम बच्चों का कमेंट्स आते हैं कि हमने किया, हमने किया या नहीं किया, ठीक है। और जैसा भी अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करो, नहीं पसंद आता तो डिसलाइक करो, कुछ भी हो, ठीक है, वो आपकी चॉइस है, बट कमेंट करो अगर आप सीरियस हो पढ़ने में और अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हो एक्चुअल में। तो देखो सबसे पहले इंफॉर्मेशन देख लेते हैं क्या है। Eight friends A B C D E F G H, तो देखो कितने लोग हैं भाई हमारे पास, आठ लोग हैं, living in a nine storey building. देखो अब पर्सन आठ हैं और कितने फ्लोर हैं? नाइन है भाई। तो क्या कहता है, जो लोअर मोस्ट है वो वन है, उसके ऊपर दो है, फिर उसके ऊपर तीन, चार, ऐसे करके सबसे ऊपर क्या है? No. One of the floor of the building is vacant तो एक फ्लोर तो वैकेंट होगा, क्योंकि आठ लोग हैं, नो फ्लोर है तो एक तो वैकेंट हो गई। बट पता नहीं कौन सा। आगे देखो each person like different social network तो हर एक को एक डिफरेंट सोशल नेटवर्क पसंद है, जैसे कि Facebook Twitter WhatsApp Telegram IMO WeChat Hike and Line but not necessary in the same order no two person live on the same floor and like the same network okay तो अब ये बात पक्की है कि हर एक फ्लोर पे एक बंदा रहेगा, एक वैकेंट रहेगा और हर एक बंदे को एक सोशल नेटवर्क क्या है, पसंद है। ठीक है? तो ये इंफॉर्मेशन जो यहाँ से लेके यहाँ तक थी मैं नेक्स्ट स्लाइड में नहीं लूँगा, क्योंकि मुझे स्पेस चाहिए सोल्व करने के लिए भी, ठीक है? तो ये आपको इंफॉर्मेशन अगर चाहिए तो आप पहले इसका स्क्रीनशॉट आपके पास होगा तो आप उससे देख लेना। मैं सीधा यहाँ से सोल्व करना स्टार्ट करूँगा, ठीक है? तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ़। तो ये लो, यहाँ पर मैंने अब पढ़ना स्टार्ट करता हूँ। देखो क्या है, कहता है only one floor is between G and H अब देखो क्या कहता है कि जी और एच के बीच में सिर्फ़ एक ही फ्लोर है। अब देखो एक फ्लोर है, अब बट ये भी नहीं बताया अभी कौन किसके ऊपर कौन किसके नीचे, मतलब जी ऊपर है या एच नीचे है, ठीक है बात ये। तो उसके बाद अगर एक फ्लोर का गैप है तो बहुत सारी पॉसिबिलिटी है, तो बना तो सकते नहीं इसको, सिंपल सी बात है। तो इसे हमें अलग एज ए पॉइंट लिखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर एक पॉइंट बना लेता हूँ कि जी और एच के बीच में एक फ्लोर होगा। देखो ध्यान रखना ये फ्लोर की बात हो रही है। देखो अगर पर्सन की बात होगी तो एक चीज ध्यान, अगर कहीं पर्सन आए ना तो वहाँ मेंशन करना कि पर्सन, क्योंकि देखो अगर पर्सन है, मान लो अगर ये कहता जी और एच के बीच में एक पर्सन है सपोज करो, तो ऐसा भी हो सकता था कि आपके पास जी हो, एक पर्सन बैठा हो, मान लो यहाँ पर कोई भी बैठा हो सपोज एक्स, और ये फ्लोर क्या हो वैकेंट, ये फ्लोर क्या हो वैकेंट, और फिर क्या हो एच, तब भी तो बन सकता था ना, हो सकता है ना अगर एक पर्सन कहता। बट अभी इन्होंने कहा कि एक फ्लोर है, तो एक फ्लोर का मतलब सिर्फ एक छोड़कर सीधा सीधा कौन आ जाएगा, एच आ जाएगा। ये बात क्लियर होगी। बट ये नहीं पता कि कौन ऊपर वाले फ्लोर पर कौन नीचे वाले फ्लोर पर, तो हमें पता नहीं, तो हमने इसकी लगा दी एरोस, क्योंकि ये इंटरचेंज कर सकते हैं अपनी पोजीशन को। ये बात क्लियर होगा। देखो इंफॉर्मेशन को पॉइंट में मेंशन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आप ये नहीं करोगे आप आगे कनेक्ट नहीं कर पाओगे, और हमें सिर्फ कनेक्शन ही चाहिए होते हैं इसके अंदर। पजल का मतलब ही क्या है, कनेक्ट करना होता है भाई। आगे देखो, only two floor are between the one who likes WeChat and C. अब देखो क्या कहता है कि we chat और सी के बीच में कितने होने चाहिए भाई, दो फ्लोर। फिर से फ्लोर्स की बात हो रही है भाई, तो हमारे पास इसको भी हम यहाँ फिक्स नहीं कर सकते, तो हमने लिखा सी और एक दो छोड़कर ये पक्की बात है कि क्या होगा we chat. But ये नहीं पता कि ये जो we chat like करता है वो पर्सन ऊपर वाले फ्लोर पे है सी से या नीचे वाले पे, इनकी भी पोजीशन आपस में इंटरचेंज हो सकती है। डन, समझ आ गया, मेंशन कर दिया मैंने। आगे देखो, only one floor between A and the one who likes hike. फिर से वही बात आ गई कि ए और जो हाइक पसंद करता है उसके बीच में एक फ्लोर है, फिर से फ्लोर है तो हमें पर्सन डालने की जरूरत नहीं है, सीधा फ्लोर है। बट ये नहीं पता कौन सा पर्सन ऊपर कौन सा पर्सन नीचे, तो फिर से हमें एरोज डालनी पड़ेगी क्योंकि ये इंटरचेंज कर सकते हैं पोजीशन को।
आगे देखो, the number of floor above the vacant floor is same as the number of floor below E. अब समझना कि जो वैकेंट फ्लोर है ना उसके ऊपर जितने भी फ्लोर होंगे, ठीक है, उतने ही फ्लोर कहां पर होंगे, ई के नीचे। तो इसको कैसे लिखोगे भैया आप? इसको लिखने का तरीका है देखो कि अगर कहीं वैकेंट फ्लोर होगा तो उसके ऊपर जितने भी फ्लोर होंगे वो किसके बराबर होंगे, जितने ई के नीचे होंगे। समझ आ गई, लिख लिया। देखो क्योंकि अभी इसको फिक्स नहीं कर सकते, मैं यही बात कह रहा था कि मोस्ट प्रोबेबली क्या होता है बच्चे चार पांच लाइनें पढ़ते हैं इतने में बस गुम, क्योंकि उनका लगता है बन तो सकता नहीं तो वो छोड़ देते हैं। छोड़ना नहीं है यार, ठीक है। अगर पजल बनानी स्टार्ट किया तो उससे पहले पूरा पढ़ो और कनेक्ट करने की कोशिश करो, सीधी सी बात है। आगे देखो, A leaves one of the floor below E. अब देखो ए कहां रहता है, ई के कहीं नीचे किसी फ्लोर पर कौन रहता है, ए रहता है। अब ये नहीं कहा कि इमीडिएटली कहीं पर भी, मान लो अगर ई आप सात पे रखोगे ना तो ए छह पे, पांच पे, चार पे, तीन पे, दो पे, एक पे, कहीं पर भी आ सकता है। बात क्लियर होगी। स्टेटमेंट्स को बहुत ध्यान से पढ़ा करो और ये मेंशन करने का तरीका आपको होना चाहिए। अगर मान लो अगर आप इसको सीधा ऐसे कर देते तो आपको लगता भाई ई और एक एक साथ है और ई के ठीक नीचे कौन है, ए, बट ऐसा जरूरी नहीं है भाई यहां पर। समझ आ गई ना ये बात, ठीक है। अब आगे देखो क्या कहता है, the one who likes Facebook lives on the top most. अब देखो ये चीज तो फिक्स हो गई कि जो फेसबुक लाइक करता है ना वो कहां पे है, सबसे टॉप मोस्ट फ्लोर पे, यानी कि इस नाइन्थ फ्लोर पे तो पक्की बात है कौन बंदा आएगा जो क्या लाइक करता है भाई आपके पास, फेसबुक। ये बात तो क्लियर हो गई। आगे the the vacant floor is even number floor. ठीक है भाई, अब जो वैकेंट फ्लोर होना चाहिए ना वो कौन से नंबर पे होना चाहिए, इवन पे। अब इवन तो आठ भी हो सकता है, छह भी हो सकता है, चार भी हो सकता है और दो भी हो सकता है, कुछ भी पॉसिबल है भैया आपके पास। सिंपल सी बात है। देखो अगर आठ पे रखोगे तो वैकेंट के ऊपर एक फ्लोर, तो ई के नीचे भी एक फ्लोर होना चाहिए, तो ई किस पे आएगा, दो पे, तो दो के नीचे, सॉरी ई के नीचे ए भी आ सकता है, तो पॉसिबल है। तो चार पॉसिबिलिटी अभी नहीं बनाता अभी, ठीक है। हाँ आगे जाके नहीं बनेंगे तो फिर बनानी पड़ेगी, कोई आ, हमारे पास और कोई चांस नहीं बचेगा, बट एक बार फिर भी देख लेते हैं आगे। Only three floor are between the one who likes hike and the one who likes Twitter. अब देखो क्या कहता है कि हाइक और ट्विटर, जो हाइक लाइक करता है जो ट्विटर लाइक करता है, उनके बीच में कितने फ्लोर है, तीन फ्लोर है, ठीक है। इसको भी लिख लेते हैं कि जो पर्सन हाइक लाइक करता है और जो ट्विटर लाइक करता है उनके बीच में कितने, तीन, बट फिर नहीं पता कौन सा बंदा कौन से फ्लोर पे रहता है, ठीक है। Next, only four person are between F and G, ठीक है भाई। अब एफ और जी के बीच में कितने हैं भाई, चार, एक दो तीन चार, फिर नहीं पता कौन सा बंदा ऊपर रहता है कौन सा बंदा नीचे रहता है भाई, ठीक है। आगे H and B does not like Facebook, ठीक है भाई, ये भी समझ लेते हैं कि आपके पास जो एच और बी है उसको क्या पसंद नहीं है, फेसबुक पसंद नहीं है, ठीक है। Only two floor are between A and E. अब देखो क्या कहता है कि ए और ई के बीच में दो ही फ्लोर होने चाहिए। अब एक चीज समझो, मैंने क्या बताया था आपको, यहां से समझो भाई कि ई के नीचे ए होना चाहिए, ये बताया था, बट अब इन्होंने कहा कि ई और ए के बीच में दो फ्लोर होने चाहिए। तो आप अब इस सिचुएशन को कैसे राइट डाउन कर सकते हो कि नीचे तो होगा बट ये बात पक्की है कि इनके बीच में कितने होंगे, दो फ्लोर, हाँ या ना।
अब इन्होंने फ्लोर की बात करी, अब एक चीज समझो, अब अगर ई के नीचे दो छोड़कर ए आएगा तो अगर मैं ए को सबसे नीचे बनाता हूं यानी कि एक पे, तो दो छोड़कर ई कम से कम चार पे आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, ये बताओ भाई, आना चाहिए। तो अब एक चीज बताओ, क्या वैकेंट फ्लोर आठ पे हो सकता है? नहीं, क्योंकि अगर आठ पे आप वैकेंट रखोगे, सपोज करो अगर आप आठ पे किसको रखोगे, वैकेंट को, ठीक है, तो वैकेंट के ऊपर एक फ्लोर है तो ई के नीचे भी एक फ्लोर होना चाहिए, तो यानी कि ई सेकंड पे आना चाहिए। बट अगर ई सेकंड पे आएगा तो ए कहां आएगा नीचे, पॉसिबल ही नहीं है। यानी कि जो वैकेंट के लिए जो हमारे पास चार पॉसिबिलिटी थी उसमें से एक तो चली गई, कौन सी, आठवीं। अब बची क्या भाई आपके पास, सिक्स, फोर्थ और सेकंड। अब तीन पॉसिबिलिटी बन रही है तो बना डालो भाई, ठीक है, ठीक है, तीन बन रही है बना दो, क्योंकि फिर बहुत सारी चीजें हमारे पास सोल्व हो सकती हैं। तो सबसे पहले केस देखो भाई, यहां जो मैं वैकेंट फ्लोर लूंगा यानी कि फर्स्ट केस में यहां वैकेंट मैं लूंगा सिक्स्थ को, ठीक है, इसको मैंने मार्क कर दिया, ये वैकेंट है, वैकेंट का मतलब ये एक्स एक्स कर दिया, ठीक है। अब ये बात तो पक्की है, हर एक में फेसबुक तो टॉप फ्लोर पे है ही है, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, ये बात क्लियर होगी। अब इस वाले में मैं लूंगा किस पे, फोर्थ पे वैकेंट को, तो ये वैकेंट है, और इस वाले में लूंगा सेकंड पे वैकेंट, ये लो भाई, ये हो गया सेकंड पे वैकेंट, समझ आ गई। अब देखो वैकेंट वाले के ऊपर जितने हैं उतने ही ई के नीचे फ्लोर है, तो वैकेंट के ऊपर कितने हैं भाई, तीन, तो ई के नीचे भी तीन होने चाहिए, तो ई किस पे आ जाएगा, फोर्थ पे इस केस में, और ई के दो छोड़कर नीचे क्या आएगा, ए, ये तो फिक्स हो गया। अब इस वाले में देखो वैकेंट के ऊपर कितने फ्लोर है, पांच, तो ई के नीचे भी कितने होने चाहिए, पांच, तो ई कितने पे आएगा भैया आपके पास, छह पे आ जाएगा। अगर ई यहाँ है तो एक दो छोड़कर नीचे क्या आएगा, ए, ये इंफॉर्मेशन यूज कर ली। अब इस वाले में देखो वैकेंट के ऊपर कितने हैं भाई, सात, तो ई के नीचे भी कितने होने चाहिए, सात, तो ई कितने पे आ जाएगा भाई, आठ पे, और एक दो छोड़कर नीचे यहां आ जाएगा ए। ये बात क्लियर हुई या नहीं हुई? इतनी चीजें समझ आई या नहीं है जल्दी से बता दो, समझ आ गई ना। यानी कि अब हमने इस इंफॉर्मेशन का तो यूज यहां पर पूरी तरीके से कर लिया है, ठीक है, ये तो हो गया हमारा सोल्व। अभी आगे फिर से हमें एक चीज समझो, ए और हाइक के बीच में कितने पर्सन होने चाहिए भाई, एक, ठीक है, या सॉरी पर्सन नहीं फ्लोर है भाई, पर्सन नहीं है ये फ्लोर है, ध्यान रखना फ्लोर। तो अगर ए यहाँ है तो सिंपल सी बात है, एक फ्लोर छोड़कर इस वाले केस में तो यहाँ हाइक होगा, पक्की बात है। अब इस वाले केस में हाइक नीचे भी हो सकता है, ऊपर भी हो सकता है, इस वाले केस में ऊपर भी हो सकता है और नीचे भी हो सकता है, तो दो दो पॉसिबिलिटी यहाँ और मिल रही है, तो अब हम इतनी पॉसिबिलिटी नहीं बनाएंगे भाई, ठीक है। तो इसको अभी मैंने रखा है यहाँ पर ताकि बाद में यूज कर पाऊं। अब ये फर्स्ट में तो हो गया है, सेकंड थर्ड में भी बाकी है, तो देखते हैं आगे। C and the one who likes WhatsApp lives on the adjacent floor, ठीक है भाई। अब जो सी और जो बंदा क्या लाइक करता है भाई आपके पास, व्हाट्सएप, वो एडजेसेंट फ्लोर पे, बट ये नहीं पता कौन ऊपर और कौन नीचे, तो एरोज लगानी पड़ेंगी, ठीक है। आगे the one who likes Telegram lives one of the floor above the one who likes Line, ठीक है। अब जो बंदा टेलीग्राम लाइक करता है, आजकल ट्रेंड में है भाई टेलीग्राम एजुकेशन इंडस्ट्री में तो, ठीक है, वो कहीं ऊपर है किसके, जो क्या करता है भाई, लाइन लाइक करता है भाई, ठीक है। आगे B lives one of the floor above H, ठीक है, जो बी रहता है वो कहीं किसी ऊपर फ्लोर पे रहता है, किससे, एच से। आगे A does not like Line, ठीक है भाई, अब जो ए है ना क्या नहीं पसंद करता, लाइन ऐप पसंद नहीं करता। आगे F likes I M O and lives immediately above the one who likes Twitter, okay ठीक है, इसको भी देख लेते हैं।
जो एफ है वो क्या लाइक करता है, आईएमओ, ठीक है। और ये किसके ठीक ऊपर रहता है भाई, जो ट्विटर पसंद करता है। ओके ठीक है ठीक है ठीक है, चलो लास्ट लाइन रह गया, फिर उसको पढ़ ही लेते हैं, फिर बाद में सॉल्व करते हैं। Only three floors are between H and D. अब देखो भाई क्या कहता है कि एच और डी के बीच में थ्री फ्लोर्स हैं, ये हो गया इंफॉर्मेशन। तो सारी इंफॉर्मेशन अब मेरे पास है, बस अब तो पुट करने की बात है। अब देखो यहाँ हाइक आ गया था ना, अब देखो हाइक और ट्विटर के बीच में कितने हैं भाई, तीन। तो अगर हाइक यहाँ है तो ट्विटर नीचे तो नहीं हो सकता, तो फ्लोर तीन होने चाहिए, तो एक दो तीन छोड़कर यहां क्या आएगा भैया आपके पास, ट्विटर। ये बात समझ आ गई। यहां अगर ट्विटर आ गया तो ट्विटर के ठीक ऊपर कौन है भाई, एफ, जो क्या पसंद करता है भाई, आईएमओ, तो यहां आ जाएगा आईएमओ। इतनी बात क्लियर हुई या नहीं, सबसे पहले ये बताओ। बाकी लिंक को भी जोड़ेंगे, बट पहले अब इनको यहां पुट करके देखते हैं। अब समझो कि ए और हाइक के बीच में एक पर्सन, तो अगर यहां इस केस में देखो जाएंगे सेकंड पॉसिबिलिटी में हाइक नीचे भी हो सकता है ऊपर भी, बट अगर देखो अगर मैं यहां हाइक को पुट करता हूं, सपोज करो जस्ट यहां पे, ठीक है, तो एक दो तीन छोड़कर यहां ट्विटर होना चाहिए और ट्विटर के ठीक ऊपर एफ होना चाहिए, बट यहां तो ई आ जाएगा ना, तो यहां से ये क्लियर हो गया कि हाइक यहां नहीं आ सकता। तो सिंपल सी बात है, एक छोड़कर यहां क्या आएगा, हाइक। अब हाइक और ट्विटर के बीच में तीन, तो एक दो तीन छोड़कर ट्विटर ऊपर तो नहीं आ सकता, तो सिंपल सी बात है नीचे आएगा, तो एक दो तीन छोड़कर यहां क्या आएगा, ट्विटर। और ट्विटर के ठीक ऊपर कौन है, एफ, जो क्या पसंद करता है, आईएमओ। क्लियर हो गया। देखो दो पॉसिबिलिटी मिल रही थी, एक कैंसिल होगी इसमें से भी। अब आ जाओ इसमें, ए यहां है तो एक छोड़कर हाइक यहां आ सकता है या एक छोड़कर यहां आ सकता है, ठीक है। अब समझो अगर मैं हाइक को यहां रखता हूं इधर, तो एक दो तीन छोड़कर टेलीग्राम तो यही है, सॉरी ट्विटर तो यही आएगा, और ट्विटर के ठीक ऊपर एफ आना चाहिए, बट यहां तो ई है, तो यानी कि हाइक नीचे नहीं आएगा। अगर हाइक नीचे नहीं आएगा तो ऊपर जाएगा, तो सिंपल सी बात है यहां हाइक आएगा, यहां हाइक आ गया तो ऊपर ट्विटर नहीं आ सकता, तो एक दो तीन छोड़कर यहां ट्विटर आएगा, यहां ट्विटर आ गया तो ट्विटर के ठीक ऊपर एफ आएगा, जो क्या पसंद करता है, आईएमओ। ये बात क्लियर होगी या नहीं होगी, जल्दी से बता दो। हो गया। आप देखो ये हाइक और ट्विटर वाला हमने सोल्व कर लिया, ठीक है, एफ और ये वाला सोल्व कर लिया हमने, ठीक है, और ए और हाइक वाला भी सोल्व कर लिया। अब देखो एफ और जी के बीच में कितने, एक दो तीन चार, तो देखो अगर एफ यहाँ है, ये फ्लोर्स हैं भाई, हर जगह फ्लोर्स थे, तो एक दो तीन चार छोड़कर यहाँ आएगा जी, इस वाले केस में। अगर इसमें बात करूं एफ यहाँ है तो एक दो तीन चार छोड़कर यहाँ आएगा जी। अब इस वाले केस की बात करूं, अगर एफ यहाँ है तो एक दो तीन चार छोड़कर यहाँ क्या आएगा जी। इतनी बात समझ आ गई या नहीं आ गई? हो गया। अब देखो क्या कहता है कि ये इंफॉर्मेशन भी हो गई। अब देखो जी और एच के बीच में कितने हैं भाई, एक पर्सन है, तो देखो अगर जी यहाँ है तो एक छोड़कर नीचे तो एच आ नहीं सकता, तो सिंपल सी बात है यहाँ एच आएगा। इस वाले केस में या तो एच ऊपर आएगा या एच नीचे आएगा, बट देखो क्या एच फेसबुक के साथ आ सकता है, नहीं आ सकता, ये इंफॉर्मेशन का यूज करो भाई, तो सिंपल सी बात है एच यहीं आएगा। इस वाले केस में तो एक छोड़कर एच यहीं आएगा और कोई चांस ही नहीं है। इतनी बात समझ आ गई, ठीक है। तो अब ये हमारे पास हो गया जी और एच वाला भी। अब देखो एच और डी के बीच में कितने हैं भाई, तीन फ्लोर हैं, तो अगर एच यहाँ है तो एक दो तीन छोड़कर डी नीचे नहीं आ सकता, तो एक दो तीन छोड़कर डी ऊपर आ जाएगा। समझ आ गई। इस वाले में देखो एक दो तीन छोड़कर डी ऊपर भी आ सकता है, एक दो तीन छोड़कर डी नीचे भी आ सकता है, दोनों जगह पॉसिबल है। तो अभी मैं यहां नहीं बना रहा। अब इसमें देखो अगर एच यहां है तो एक दो तीन एक दो तीन छोड़कर डी यहीं आ जाएगा, ठीक है। समझ आ गई ये बात? ये कोई दिक्कत है यहां तक जल्दी से बताओ भाई। होप सो यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी भाई, यहां तक सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी आपको, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं और क्या कर सकते हैं इसके अंदर। तो चलो एच और डी के बारे में बात हो गई सारी की सारी कि एच और डी के बीच में एक दो तीन छोड़कर डी आ गया, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि और क्या रह गया हमारे पास। ए और हाइक हो गया। अब देखो सी और we chat के बीच में दो पर्सन है भाई, ठीक है, और बी कहीं ऊपर होना चाहिए किससे, एच से, बट बी को और एच को क्या पसंद नहीं है, फेसबुक। अब देखो अगर एच यहां है तो बी कहीं ऊपर होना चाहिए, तो सिंपल सी बात है बी यहीं आएगा। बी यहां गया तो आखिरी पर्सन सी यहीं आएगा। अब इस वाले केस में देखो एच से ऊपर बी होना चाहिए, बट बी फेसबुक पे नहीं आ सकता, तो सिंपल सी बात है बी यहीं आएगा। बी यहां आ गया तो एक पर्सन रह गया कौन, सॉरी दो रह गए, एक तो रह गया सी और एक कौन रह गया डी। अब देखो समझना, अगर एच यहां है, अगर आप बात करते हो तो एक दो तीन छोड़कर डी ऊपर या एक दो तीन छोड़कर डी नीचे, कहीं पर भी आ सकता है अभी आपके पास, ठीक है। तो सी और डी आपस में अभी पोजीशन को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। बट एक चीज समझो कि सी और व्हाट्सएप के बीच में कोई पर्सन नहीं होना चाहिए, मतलब एक साथ होने चाहिए। अगर आप सी को यहां पुट करोगे क्या व्हाट्सएप यहां आ सकता है? नहीं ना, तो सिंपल सी बात है सी यहां और व्हाट्सएप यहां। समझ आ गई ये बात, क्लियर हुई या नहीं हुई भाई? इस वाले केस में अगर सी यहां है तो हम व्हाट्सएप को यहां रख सकते हैं, ये बात क्लियर हो गया। अगर सी यहां है तो इस वाले केस में तो डी यहीं पर होगा, ये बात भी पक्की होगी। अब इस वाले केस में देखो क्या एच के ऊपर कहीं बी आ सकता है? नहीं आ सकता, तो ये केस तो हो गया कैंसिल आउट। यहां तक समझ आ गया नहीं आ गया भाई? अब देखो सी और we chat के बीच में दो फ्लोर होने चाहिए, तो सी यहां है तो एक दो छोड़कर यहां पर आएगा we chat इस वाले केस में। अगर यहां देखो तो सी यहां है तो एक दो छोड़कर यहां पर आ जाएगा we chat. ये बात क्लियर हो गई, कोई दिक्कत है? नहीं है। अब इसके बाद देखो टेलीग्राम कहीं ऊपर होना चाहिए किससे, लाइन से। तो इस वाले केस में देखो ये पक्की बात है कि टेलीग्राम यहां पर आएगा और लाइन यहां पर आएगा। इस वाले केस में टेलीग्राम यहां आएगा और लाइन यहां आएगा, ये बात क्लियर होगी। अब देखो ए को लाइन पसंद नहीं है तो ए के साथ यहां लाइन आ गया तो ये भी गलत हो गया, ये गलत हो गया, तो ये हमारी फाइनल अरेंजमेंट क्या होगी, कंप्लीट। तो फर्स्ट पॉसिबिलिटी हमारी क्या होगी, बिल्कुल सही बनेगी। हो गया, समझ आ गया। देखो यही चीजें हैं कि कनेक्ट कैसे करना है। देखो यहां से हमारा अगर मैं देखूं तो पूरी पजल मैंने पढ़ ली थी, बट मैंने सारी इंफॉर्मेशन राइट डाउन की क्योंकि कुछ बन ही नहीं रहा था, बट बाद में जब कनेक्शन बनने लगे तो अपने आप सोल्व होती गई। यही चीज आपके साथ मेंस के अंदर जाकर होती है कि आप आधी छोड़ देते हो क्योंकि आपको लगता है बन ही नहीं सकती, बट बनेगी जब आप लास्ट तक पढ़ोगे। तो पजल बन गई। तो अब जल्दी से क्वेश्चन देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है how many person, ध्यान रखना आप क्या दिया, how many person lives between the one who likes hike and the one who likes line. तो लाइन और हाइक के बीच में पर्सन गिनने हैं भाई। तो ये रहा हाइक और ये रहा लाइन, तो हाइक और लाइन के बीच में तो कोई पर्सन है ही नहीं, तो आंसर हो जाएगा नो वन। सेकंड देखो which of the following combination is correct, तो कौन सी कॉम्बिनेशन सही है? C likes Twitter, C likes Line, ये तो गलत है। H likes hike, H likes hike, ये भी गलत है। E likes WeChat, E likes WeChat, ये भी गलत है। B likes WhatsApp, B like WhatsApp, ये भी गलत है। तो आंसर हो जाएगा नन ऑफ this, कोई भी इसमें से सही नहीं है।
तीसरा क्वेश्चन देखो, four of the following five are like in a certain way. तो भाई जब भी ऐसा क्वेश्चन देखो ना, four of the following five, तो ध्यान रखना पांच ऑप्शन में से चार एक ग्रुप बनाएंगे, एक बिल्कुल अलग होगा, बस हमें वही निकालना है, ठीक है। तो अब देख लेते हैं, the one who likes WhatsApp, okay, तो सबसे पहले जो लाइक व्हाट्सएप करता है तो ये है ए, फिर है ट्विटर, हाइक, टेलीग्राम, वीचैट, ठीक है। तो फिर है ट्विटर भी है हमारे पास, फिर हमारे पास हाइक भी है, और उसके बाद क्या था, टेलीग्राम और वीचैट, ठीक है, टेलीग्राम भी और वीचैट भी। अब देखो इनमें सबसे अलग कौन है, ये फर्स्ट फ्लोर पे, ये थर्ड पे, ये फिफ्थ पे, ये सेवंथ पे। सिर्फ देखो जो टेलीग्राम वाला है ना वो इवन नंबर फ्लोर पे है, बाकी सारे ओड नंबर फ्लोर पे है। तो हमारा आंसर सीधी सी बात है टेलीग्राम वाला हो जाएगा, the one who likes Telegram. Fourth question देखो, which of the following floor is vacant, तो कौन सा फ्लोर वैकेंट है भाई, सिक्स फ्लोर वैकेंट है हमारे हिसाब से, option number B. Fifth question, आखिरी क्वेश्चन हमारा, how many floors between D and the one who likes WhatsApp. अब देखो डी और व्हाट्सएप के बीच में फ्लोर चाहिए, तो ये रहा डी और ये रहा व्हाट्सएप, तो एक है फर्स्ट पे, एक है कहां पर, लास्ट पे, तो बीच में कितने फ्लोर हो जाएंगे भाई तुम्हारे पास, सात फ्लोर हो जाएंगे, तो हमारा आंसर हो जाएगा सेवन, ऑप्शन नंबर सी। समझ आ गया, ठीक है। देखो पजल स्टार्टिंग में पढ़ने में मुश्किल था, बट बाद में जब पूरा का पूरा हमने देख लिया इन्फॉर्मेशन क्या, तो अब बनाना आसान हो गया। और क्वेश्चन तो वैसे ही कुछ होते ही नहीं है, क्वेश्चन तो सिंपली आपकी जो इन्फॉर्मेशन आई उसके बेस होते हैं। तो मेन है सोल्व करो, बट बड़ा ध्यान से अप्रोच आपकी सही होनी चाहिए, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा पजल जो हो गया वो कंप्लीट हो गया। एक बार फिर से मैं आपको बताता हूँ कि जो हमारा एसबीआई मेंस का कैंप है, ठीक है, प्लीज ज्वाइन कर लीजिएगा। मेंस लेवल का आपको कंटेंट मिलेगा, बहुत ही बढ़िया आपके पास चांस है मेंस लेवल की तैयारी करने के लिए, ठीक है, क्योंकि आपको पता है एग्जाम डिले भी हो रहे हैं, तो आपके पास पूरा मौका है, आप अच्छे से मेंस की तैयारी कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर आपको किसी चीज की नीड है, मतलब अगर आपको कोई असिस्टेंट चाहिए कि हाँ भाई क्या चीज है क्या नहीं है, तो टेलीग्राम ग्रुप आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, उसमें आप देख लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर सेशन को खत्म करते हैं। Thank you so much.